बेद की ही व्याक्ष्या है, इतिहास पुराणा भ्याम बेदम समुप ब्रणवे, इतिहास और पुराण की द्वारा बेदव व्यास जी ने पुरा बेद की ही व्याक्ष्या की है, इसलिए इनका नाम बेदव व्यास है, बेद का इन्हों ने व्यास किया, व्यास मने विस्ता ऐसे तो इनका नाम कृष्णत द्वईपायन है द्वीप में पैदा हुए इसलिए द्वईपायन कृष्ण इनका नाम है बेदों का विस्तार किया इसलिए बेदव्यास इनकी उपाधी है तो पूरा नाम लिया जाए तो कृष्णप द्वईपायन बेदव्यास कुष्री व्यास जी महाराज ने पुराणों के माध्यम से महाभारत ग्रंथ के माध्यम से बेद की ही व्याख्या की और किसके लिए की जो लोग बेद को पढ़कर वैदिक ज्यान को प्राप्त नहीं कर सकते ऐसे प्राणियों को सरल ढम से कथाओं के माध्यम से उपाख्यान के माध्यम से धर्म का बोध हो जाए इसी लिए पुरान की रचनत विशेश करके इस्त्री और चतुर्थ वर्ण के लोग जो बेद नहीं पढ़ सकते उनहीं के लिए इन पुराणों में धर्म का बेदव्यास जी ने विस्तार किया स्वयम बेदव्यास जी कहते हैं कि इस्त्री सूद्र जुजबंधूनाम त्रईन शुति गोचरा कर्म स्रेयसि मूढानाम कर्म एवभवेदिह जो लोग बेद नहीं पढ़ सकते जिनको बेद पढ़ने का अधिकार नहीं हो जिसे इस्त्री को बेद पढ़ने का अधिकार नहीं हो कारण क्योंकि इस्त्री का यग्यो पवीत संसकार नहीं होता जिसका यग्यो पवीत संसकार होता है वही बेद पढ़ सकता है, ये नियम और इस्त्री के यग्योपवीत का सास्त्र में कहीं विधान नहीं इस्त्री का धर्म पुरुशों के धर्म से भिन्न है इसलिए उनके लिए बेद पढ़ने की पाबंदी नहीं अब ये बलग बात है कि आज के इस कल्युक के विक्रत समाज में इन बातों को लेकर कि धुराग्रह पूर्वक इस्त्रीयों का भी यग्योपवीत संस्कार किया जा रहा है कई ऐसी नास्तिक संस्थाएं हैं जो धर्म के नाम पर अधर्म का ही प्रचार कर रही है ऐसी संस्थाओं ने इस्त्रियों को भी जग्यों पवीत पहनाना शुरू किया बहुले तुम भी पहनी तुम किसी से कम हो उन मुर्खों से पूछना चाहिए कि जब राधा जी का यग्यों पवीत नहीं हुआ सीता ने यग्यों पवीत नहीं पहना लक्षमी ने दुरगाने यग्योपवीत नहीं पहना किसी सास्त में बर्णन नहीं तो आज तुम इस्त्रियों को यग्योपवीत पहना करके किस महान पद पर प्रतिष्ठित करना चाहते हो तुम उनके धर्म और उनके संस्कार को और विक्रित कर रहे है कहने का तात पर यह कि अपनी अपनी मर्यादा में रह गए हमारे लिए शास्त्र का क्या निर्देश है उस निर्देश का पालन करते हुए हम धर्म के पत पर चलें यही विशुद्ध धर्म का मार गए सब धर्म सब के लिए नहीं है जो बस्तू किसी के लिए धर्म है वही दूसरे के लिए अधर्म भी हो जाती है पात्र, ब्यक्ति, अस्थान, ताल इसके भेद से धर्म में भेद होता है एक ग्रिहस्त रजो धर्म के पस्चात अपनी इस्त्री का दर्शन न करे इस्त्री रजो धर्म से मुक्त होने के बाद जब पवित्र हो उस समय सास्त कहता है कि पुरुष उसके सन्निकट जाए यही धर्म है अगर पुरुष नहीं जाता है तो उस पती को ब्रह्म हत्या का ही पाप लगता लेकिन वहीं अगर कोई ब्रह्मचारी और सन्नियासी है तो वह इस्त्री का अस्पर्श कर दे तो उसको ब्रह्म हत्या का पाप लगता क्योंबले काल व्यक्ति अवस्था के वेध से धर्म में वेध होता है जो क्रिया एक व्यक्ति के लिए धर्म है वही दूसरे के लिए अधर्म बन जाती है धर्म की गति बड़ी सूक्ष में है गहना कर्मन हो गति धर्मस्यतत्वम نहितं गुहायाम महा जनों जे नगताफ सितन था धर्म का तत्व बहुत सूक्ष्म है इसको स्थूल बुद्धी से नहीं समझा जा सा सूक्ष्म बुद्धी से जिन महर्शियों ने समझ करके जो संकेत दिया है उससंकेत को हम समझें और तदनकूल आच्रन कर तो जिनके लिए बेदात धेन का विधान नहीं है उन लोगों को भी धर्म का बोध हो इसलिए वेदव्यास जी ने पुराणों की रचना कर तो बेदव्यास जी केते हैं इतना रचना करने के बाद भी मेरे मन को शांती नहीं मिल रही और संपन्न तो नारच जी ने कहा कि वियास जी आपने महाभारत में और पुराणों में यथा धर्मा दयस्चार्था मुनवर्यानु कीर्तिताह महाभारत और सत्रह पुराण में आपने धर्म अर्थ काम मोख्ष इन सारे विश्यों का आपने वर्णन किया लेकिन एक विश्य का वर्णन आपने नहीं किया बेदव्याश जी ने का आप किस विश्य का तो नारज जी कहते हैं बहगवान बासुदेव की महिमा का आपने वर्णन नहीं किया सब की महिमा आपने बताई शिव पुराण में शिव जी की महिमा देवी पुराण में देवी की महिमा गनेश पुराण में गनेश जी की महिमा महाभारत ग्रंद में राजनीति, कूटनीति, अर्थनीति, दंडनीति समस्त प्रकार की नीतियों का निरूपन किया लेकिन जो सब धर्मों के मूल हैं भगवान एशधरमस सनातनह जो साकषाद सनातन धर्म है धर्मस्य प्रभुरच्युतह जो धर्म के प्रभू है स्वामी ऐसे भगवान बासुदेव की महिमा का आपने वर्णन नहीं किया इसी लिए आपको अपूर्णता कानुभो हो रहा है वेदव ब्यास जी ने कहा महा भारत में मैंने भगवान की महिमा का वर्णन किया तो नारत जी ने कहा महाभारत में आपने भगवान की महिमा का वर्णन किया है कि अरजुन की महिमा का वर्णन किया है वेदव्यास जी ने कहा क्यों नारज जी ने कहा कि वही आपने महाभारत में अरजुन को हीरो बना दिया और हमारे कनया को जीरो बना दिया अरजुन रत पर बैठ करके महारती बना है और भगवान कृष्ण को आपने सारती बना दिया क्या यही भगवान की महिमात है इतना ही नहीं जिसके संकल्प से अनंतरंत ब्रम्हांड पुत्पन होते हैं पालित होते हैं ऐसे परमात्मा को अरजुन आदेश दे रहा है अरजुन कहता है सेनयोर भयोर मध्धे रतम स्थापयमे चुतव यह अच्चुत दोनों सेनाओं के मध्ध में मेरे रत को ले चलो भगवान कहते हैं जैसी आग्या अरजुन भगवान को आग्या दे रहा है इतना ही नहीं रत चलाने वाला सारती जहां बैठता है उसके पीछे उपर वाली गद्धी पर महारती बैठता है और महारती को युद्ध करना है उसकी द्रिष्टी उसके हाथ युद्ध में लगें अब वो अपने सारती को क्या संकेत करे दाहिने चलना है कि बाएं चलना है इस स्थिती के लिए क्या करना पड़ता है वोले सारथी के कंदे पर महारथी अपने दोनों पैरों को रखे रहता है क्योंकि उपर वो बैठा रहता है नीचे वो रहता है दाहिने चलना है तो अपने दाहिने पैर के अमूठे से सार्थी के दाहिने कान कास परश करता है तो वो समझ जाता इधर रखले चलना बाएं तरब घूमना तो बाएं पैर से बाएं कान कास परश करता है रत को आगे ले चलना है तो दोनों कान कास परश करता है रत को रोक ना हो तो उसके कंधे पर दबाव देता है नारज जी कहते हैं परब्रम्ह परवात्मा सच्चिदानंद कृष्ण जिनके चरण कमल रज की प्राप्ती के लिए जिनके चरण कमल के नखमन चंद्रिका की एक जोचसना को प्राप्त करने के लिए बड़े रिशी मुनियमलात्मा महात्मा विमलात्मा लोग जन्व जन्वांतर कल्प कल्पांतर जुग जुगांतर तक निरंतर निरंतर आयमान यमनियम आसनप्राणायम प्रत्याहारधारणा ध्यान समाधी के द्वारा जन भगवान के पादारविंद की एक जोट्सना को प्राप्त करने के लिए तरस्ते रहते हैं ऐसे भगवान गोविंद के कंधे पर अर्जुन ब्रिहनला अपने पैरों को रखा क्या यही कृष्ट की महिमा थे इसलिए आपका हिदे अपूर्ण बेदव्यास जी ने कहा देवर्ष आपने मेरे ग्यान चक्षू कोल दिये मैंने तो कर्म को नीत को धर्म को इसी को महत्तु देकर इसी का वर्णन किया लेकिन सब के मूल जो भगवान है उनकी महिमा का वर्णन मैं नहीं कर सका अब मुझे क्या करना चाहिए नारज जी ने का भगवान की महिमा का वर्णन करो तो ले भगवान की महिमा को मैं कैसे जान पाऊंगा तो नारज जी ने कहा कि समाधिना नुस्मरतत विजेश्टितम अपने मन को जब समाहित करके भगवान का ध्यान करोगे तो भगवान का संपूर्ण चरित्र उनकी महिमा तुम्हारे बुद्धी में प्रस्फुरित हो जाए और श्री नारद ने वेदव्यास जी को चार इश्लोकों में भागवत तक्तु का ग्यान दिया और नारद जी ने अपने पूरव जन्म का बृत्तान्त बताया नारद जी ने कहा मुझे देखो मेरे उपर भगवान की कितनी क्रिपा हुए नारद जी कहते मैं पूरव जन्म में दासी का पुत्र था मेरी माँ लोगों के घर में बरतन माजती थी और जिसके घर में बरतन माजती थी एक दिन उनके हाँ संत लोग आये और वे संत लोग कई दिनों तक रुके चातुर मास्ष किया मेरी माँ उनकी सेवा में रहती मैं भी उनकी सेवा में रहती पांच वर्ष की अवस्था